आज हम अनबॉक्सिंग करेंगे ग्लेन के रैपिड फायर 3043 का। हेलो दोस्तों, मैं हूँ रेनू, स्वागत है आपका मेरे चैनल में। दोस्तों, ये प्रमोशनल वीडियो बिल्कुल भी नहीं है, ये हमने अपने घर के लिए मंगाया है, तो मैंने सोचा इसका रिव्यू मैं आपके साथ शेयर करूं। जब हम इसे ओपन करते हैं तो हमें इसका यूज़र मैनुअल मिलता है और दूसरा हमें इसकी रेसिपी बुक मिलती है। इसमें काफ़ी सारी रेसिपी दी गई हुई हैं। इसको कैसे यूज़ करते हैं और इसमें कुकिंग का क्या प्रोसेस है। दोस्तों, इसमें 80% ऑयल लेस कुकिंग होती है या लो फैट कुकिंग होती है, ये भी बोल सकते हैं। दोस्तों, आजकल ये सबकी नीड बन चुका है, तो इसलिए हमने सोचा कि हम भी इसे मंगाएं और इसको यूज़ करें। ग्लेन के इस यूज़र मैनुअल में अच्छे से पूरे डिटेल में बताया हुआ है कि हमें कैसे यूज़ करना है इसका। और जो हमें साथ में इसकी रेसिपी बुक मिली हुई है उसके अंदर बहुत अच्छी अच्छी सिंपल सिंपल रेसिपी दी हुई है, वो उनको आप ज़रूर ट्राई करिएगा। इसमें हम roasting, cooking, baking, grill, frying सभी चीज़ कर सकते हैं। इसके साथ इसमें दो नॉब दिए हुए हैं, एक टाइमर का है और दूसरा टेम्परेचर कंट्रोल करता है। इसमें 30 मिनट्स का टाइमर दिया हुआ है और टेम्परेचर 80 से 200 डिग्री तक का है। फ्रेंड्स, और अगर हम इसके डिज़ाइन की बात करें तो ये ब्लैक कलर में है और ब्लैक कलर में ये और भी एलिगेंट लुक देता है। ये हाई मेटेलिक प्लास्टिक से बना हुआ है। फ्रेंड्स, इसमें ऑटो कट का ऑप्शन भी है, जैसे आपको फूड रेडी हो जाएगा इसमें बीप आएगी, जिससे हमारा खाना जलने की कोई टेंशन नहीं है। और नॉब के साथ में यहाँ पे कुछ इंस्ट्रक्शन दिए हुए हैं कि हमें यहाँ पे जो जो फूड लिखे हुए हैं उनके हमें क्या क्या टेम्परेचर हमें उसके लिए यूज़ करना है और कितना टाइम दिया हुआ है। अब हम आपको बताते हैं इसमें खाना कहाँ पे कुक होगा। इसके लिए यहाँ पे एक बास्केट दी हुई है, इसको हम ओपन कर लेंगे और यहाँ पे एक बटन दिया हुआ है, उसको हम पुश करके बास्केट को बाहर निकालेंगे। फर्स्ट टाइम यूज़ करने से पहले इसको हमें अच्छे से वॉश करना होगा या सॉफ्ट गीले कपड़े से इसको हम साफ़ भी कर सकते हैं या पोंछ सकते हैं। यहाँ पर हमें अपना फूड रखना होगा जो भी हम कुक करेंगे। और जो बास्केट का जो नीचे वाला हिस्सा है, यहाँ पे जो हमारा एक्स्ट्रा ऑयल वगैरह होगा, मसाला, वो इस नीचे आके गिर जाएगा। इसको हम आसानी से साफ़ कर लेंगे। और यहाँ पे जो बटन है इसको हम अच्छे से पुश कर देंगे ताकि हमारी बास्केट जो है लॉक हो जाए, वो निकले ना। फूड रखने के बाद बास्केट को जब अंदर डालेंगे तो एक कट की आवाज़ आनी चाहिए, जिससे हमें पता चलेगा कि बास्केट हमारी बिल्कुल फिट हो गई है और लॉक हो गई है। अब हम आपको बताएंगे इसके अंदर खाना कुक होने का प्रोसेस क्या है। ये आप देख रहे हैं यहाँ पे जो कॉयल है, यहाँ से हॉट एयर निकलती है, इसी के थ्रू खाना कुक होता है हमारा। और जब हमारा खाना कुक होगा और जो उसकी हीट होगी वो यहाँ से बाहर निकलेगी। इस एरिया को हमें बिल्कुल क्लीन रखना है, इसको ब्लॉक नहीं होने देना है। फ्रेंड्स, इसका बस एक ड्रॉबैक हमें नज़र आया, जो इसमें वायर दिया गया वो बहुत छोटा है। इसको आपको वहीं रखना होगा जहाँ पे आपको कुकिंग करनी हो या फिर एक आपको कोई एक्सटेंशन यूज़ करना होगा। इस ग्लेन के एयर फ्रायर का बास्केट का साइज़ 3.2 लीटर का है। अब हम आपको इसके अंदर potato wedges कैसे बनते हैं वो बनाकर बताएंगे। इसके लिए सबसे पहले हमने तीन मिनट के लिए एयर फ्रायर को 180 डिग्री पर प्री हीट कर लिया है और इसको तीन मिनट के लिए प्री हीट करना ज़रूरी है। हमने 180 डिग्री पर प्री हीट होने के लिए रख दिया है एयर फ्रायर को और इसी बीच अपनी रेसिपी की तैयारी कर लेते हैं। सबसे पहले हम इस बास्केट को ग्रीस कर लेंगे।
इसके लिए हमने तीन मीडियम साइज़ के आलू लिए हैं। पहले उसको हमने नॉर्मल वाटर से धोया है, फिर हमने यहाँ पे जो वेजिटेबल वॉश करने का शैम्पू होता है वन फोर टी स्पून डाल के उसको हमने पाँच मिनट के लिए रखा है। फिर उसको हमने अच्छे से नॉर्मल पानी से वॉश किया है, खूब रगड़ रगड़ के, ताकि शैम्पू का कोई भी पार्ट इसके अंदर ना रह पाए। यहाँ पर हमने potato wedges बनाने के लिए चिप्सोना आलू का यूज़ किया है, वही इसके अंदर बेस्ट रहता है। फ्रेंड्स, ये आप आलू देख रहे हैं, हमने इसको बहुत अच्छे से रगड़ के साफ़ कर लिया है ताकि कोई मिट्टी का पार्टिकल ना रहे। अब हमें आलू के वेजेस कर रहे हैं। पहले हमें आलू को बीच से काटना है, फिर बीच से काटने के बाद उसके हमें छोटे छोटे वेजेस कर रहे हैं। चार हिस्सों में हम काट लेंगे इसको। ऐसे ही हम बाकी के दो आलू हैं उनको भी वेजेस काट लेंगे। ये देखिए, हमने सारे इस तरीके से वेजेस को काट लिया है और एक बोल में ले लिया है। अब इसके अंदर डालेंगे हम मसाले। हाफ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर डाला है। यहाँ पे हमने कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर लिया है। थोड़ा सा नमक अपने स्वाद के अनुसार, और यहाँ पे थोड़ी सी हमने डाली है काली मिर्च, ये भी अपने टेस्ट के हिसाब से डालेंगे हम। अगर आपको तीखा पसंद हो तो तीखा डाल सकते हैं ज़्यादा। और साथ ही में डालेंगे एक टेबल स्पून के करीब रिफाइंड ऑयल। इनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और यहाँ पे हमने बास्केट को भी थोड़ा सा ऑयल लगा के ग्रीस कर लिया है ताकि हमारे जो आलू है वो नीचे चिपके ना। यहाँ पर बीप भी आ गई है, इसका मतलब हमारा एयर फ्रायर प्री हीट हो गया है। इसके अंदर हम डालेंगे सारे वेजेस। फ्रेंड्स, अब हम जो हमारे potato wedges को हमने जो मैरिनेट करके रखा था उसको हम इसके अंदर बास्केट के अंदर एक एक करके रख देंगे। हमें एक के ऊपर एक करके ढेर नहीं रखना है, नहीं तो हमारे जो potato wedges हैं वो पकेंगे नहीं। जो नीचे वाले हैं वो कच्चे रह जाएंगे, ऊपर वाले पक जाएंगे, इसलिए हमें इनको फैला के रखना है। और इसके अंदर जो हमने मैरिनेट करने में जो ऑयल डाला था, अगर वो एक्स्ट्रा हो तो वो वो हमें इसके अंदर नहीं डालना है, नहीं तो हमारी नीचे वाली जो बास्केट है उसको वो ख़राब करेगा। कि देखिए फ्रेंड्स, अब हम 10 मिनट का टाइमर लगा रहे हैं। जिस डिग्री के ऊपर हमने प्रीहीट किया था उसी डिग्री के ऊपर हम कुक करेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, 10 मिनट हो गए हैं। हमने चेक किया था, थोड़े हमें आलू थोड़े कच्चे से लगे थे तो हमने तीन मिनट का और इसमें टाइमर लगाया था। तीन मिनट के बाद हमने इसको निकाला है, तो टोटल टाइमिंग हमारा इसके अंदर तेरह मिनट का लगा है। और अब हमारे ये वेजेस जो है बिल्कुल फुल डन हो गए। इसको हम एक एक करके प्लेट में निकाल लेते हैं। फ्रेंड्स, वेजेस निकालते समय थोड़ी सावधानी आपको बरतनी होगी क्योंकि बास्केट हमारी बहुत गर्म होती है तो हाथ ना मारा जले। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारे वेजेस निकल गए हैं और इसके ऊपर हमने चाट मसाला डाल दिया है और थोड़ा सा नींबू डाला है। फ्रेंड्स, इसकी खूबसूरती बढ़ाने के लिए आप थोड़ा सा हरा धनिया भी डाल सकते हो। और देखिए फ्रेंड्स, बिना फ्राई करे हुए हमारे वेजेस बिल्कुल तैयार हो गए हैं। सिर्फ एक टीस्पून ऑयल के साथ में इनका कलर भी बहुत बढ़िया आ गया है और ये उतने कुरकुरे बने हैं जितना अगर इनको हम फ्राई करके बनाते। फ्रेंड्स, ये आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट्स में हमें ज़रूर बताइएगा। मिलेंगे फिर एक किसी नई रेसिपी के साथ में एयर फ्रायर में बनाएंगे।